आज हम ऐसे टेक्नोलॉजी के बारे में बात करने वाले हैं जिसको लेकर लोगों के मन में काफ़ी उत्सुकताएं हैं। हम बात करेंगे 5G technology के बारे में और जानेंगे कि ये कैसे काम करेगा और ये 4G से कितना अलग होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं Shubham Gupta and you guys are watching the trending tech. सबसे पहले जानते हैं कि 5G क्या है। 5G जिसका मतलब है फिफ्थ जनरेशन सेलुलर नेटवर्क। ये 1G, 2G, 3G और 4G networks के बाद एक नया ग्लोबल वायरलेस स्टैंडर्ड है। 5G एक नए प्रकार के नेटवर्क को एनेबल करता है जिसे मशीन्स, ऑब्जेक्ट्स और डिवाइसेस सहित कई सारी चीज़ों को एक साथ कनेक्ट करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। 5G network को higher multi Gbps peak data speed, ultra low latency, ज़्यादा रिलायबिलिटी, एक मैसिव नेटवर्क सपोर्ट और ज़्यादा यूनिफॉर्म यूज़र एक्सपीरियंस डिलीवर करने के लिए बनाया गया है। तो चलिए अब जानते हैं पिछले सेलुलर नेटवर्क से 5G network किस तरह अलग होगा। 1G जो कि 1980s के दशक में यूज़ किया जाता था, उसे डिज़ाइन किया गया था एनालॉग वॉइस डिलीवर करने के लिए। इसके बाद 1990s में आया 2G यानी सेकेंड जनरेशन, जिसने डिजिटल वॉइस को इंट्रोड्यूस कराया, जिसे हम CDMA यानी कोड डिवीज़न मल्टीपल एक्सेस भी कहते हैं। इसके बाद ईयर 2000 की शुरुआत में आया थर्ड जनरेशन, जिसने CDMA के साथ पहली बार मोबाइल डेटा लाया। और इसके बाद 2010 में यानी ब्रॉडबैंड के ज़माने में 4G LTE की शुरुआत हुई, जिसका यूज़ हम आज भी कर रहे हैं। और अब इन सब के बाद 2019 में 5G को इंट्रोड्यूस कराया गया है, जो कि पिछले सभी नेटवर्क से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और पहले से ज़्यादा कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराने के लिए बनाया गया है। 5G network एक यूनिफाइड और ज़्यादा कैपेबल एयर इंटरफेस है। इसे next generation user experience enable करने, नए डिप्लॉयमेंट मॉडल्स को एम्पावर करने और नए सर्विसेज डिलीवर करने के लिए अब एक्सटेंडेड कैपेसिटी के साथ डिज़ाइन किया गया है। 5G को इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी 2020 के बेसिस पर 20 Gbps तक की पीक डेटा रेट्स डिलीवर करने के लिए बनाया गया है। पर 5G सिर्फ फास्ट स्पीड देने तक ही सीमित नहीं है। पीक डेटा रेट्स के अलावा 5G को अगर नए स्पेक्ट्रम्स जैसे कि Millimeter waves, जो कि एक short range high frequency technology होती है, उसमें एक्सपैंड किया जाए तो वो और भी ज़्यादा नेटवर्क कैपेसिटी प्रोवाइड करता है। इसके साथ साथ ये लोअर लेटेंसी भी डिलीवर करता है, जिससे ज़्यादा इमीडिएट रिस्पॉन्स मिले और साथ ही ओवरऑल एक ज़्यादा यूनिफॉर्म यूज़र एक्सपीरियंस हो, ताकि यूज़र कहीं भी जाए तो भी उनका डेटा रेट कंसिस्टेंटली हाई रहे। लो लेटेंसी का मतलब है कि ये नेटवर्क काफ़ी कम समय में डेटा के एक बहुत ही बड़े वॉल्यूम को प्रोसेस कर सकते हैं। अब देखते हैं कि 5G network के इस्तेमाल से क्या-क्या फ़ायदे होंगे।
5G के आने से मोबाइल ब्रॉडबैंड और भी ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा, जिससे स्मार्टफोन्स के साथ साथ वर्चुअल रियलिटी और ऑगमेंटेड रियलिटी सेगमेंट्स में भी लेटेंसी काफ़ी कम हो जाएगी और स्पीड भी एनहेंस हो जाएगी। साथ ही 5G के यूज़ से हम एक बहुत बड़े अमाउंट में अपने स्मार्ट डिवाइसेस को एक ही नेटवर्क से कनेक्ट कर पाएंगे बिना किसी समस्या के। इनके अलावा मेडिकल फील्ड और इंडस्ट्रीज़ में भी 5G के आने से काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इफ़ेक्ट पड़ेगा। 2019 से ही कई ऑपरेटर्स ने 5G network provide करना स्टार्ट कर दिया था और अब जितने भी स्मार्टफोन्स मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं उनमें 5G network support दिया जाने लगा है। कई सारे कंट्रीज़ ने 5G network deploy करना स्टार्ट भी कर दिया है और ये बहुत जल्दी ही कॉमन लोगों के यूज़ के लिए भी अवेलेबल हो जाएगा। So that's all for this video. उम्मीद है कि आपको 5G के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। और नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। See you guys in the next video.